हेलो फ्रेंड्स, आज की वीडियो में हम लोग चंद्रगुप्त सेकंड के सक्सेसर और उनके बेटे Kumaragupta के बारे में पढ़ेंगे, जिन्होंने 415 एडी से 455 एडी तक रूल किया। इन्होंने पिकॉक को अपना सिंबल बनाया था। अब यहाँ पर गौर करने वाली बात यह है कि भगवान कार्तिकेय को भी कुमार नाम से संबोधित किया जाता है और उनका वाहन है पिकॉक। तो कहीं ना कहीं Kumaragupta या तो कार्तिकेय भगवान से इंस्पायर्ड थे या फिर उनको पोर्ट्रे करना चाहते थे। अब बात करते हैं इनके टेरिटोरियल एक्सटेंट की, यानी देखते हैं कि इनके समय में गुप्ता एम्पायर का फैलाव कहाँ कहाँ तक था। पिछली वीडियो में हम लोगों ने चंद्रगुप्त टू के टेरिटोरियल एक्सटेंट को देखा था। तो जब 415 एडी में Kumaragupta रूलर बने तो उस समय गुप्ता एम्पायर का टेरिटोरियल एक्सटेंट एग्जैक्टली वही था जो कि चंद्रगुप्त सेकंड के टाइम पर हुआ करता था। और कहा जा सकता है कि इन्होंने अपने रूल के दौरान इस टेरिटोरियल एक्सटेंट को पूरी तरह से इंटैक्ट रखा, यानी ना इसमें कोई भी नई टेरिटरी ऐड हुई और ना ही कोई एग्जिस्टिंग टेरिटरी लॉस्ट हुई। हाँ, ये ज़रूर है कि towards the end of his rule Central Asia से हुण की एक ब्रांच ने हिंदू कुश माउंटेन्स को क्रॉस करके भारत को इन्वेड करने की कोशिश ज़रूर की थी, लेकिन हुण इस अटेम्प्ट में कामयाब नहीं हो पाए थे और अल्टीमेटली Kumaragupta के रूल के दौरान गुप्ता एम्पायर पूरी तरह से इंटैक्ट रहा। हालांकि हुणों ने अपनी हार नहीं मानी और फिर से इंडिया को इन्वेड करने के लिए अटेम्प्ट करने की कोशिश की और ये अटेम्प्ट्स Kumaragupta के रूल एंड होने के बाद हुए। इसका मतलब आगे की वीडियोस में आपको हुण एक्शन में देखने को मिलेंगे। अभी के लिए इनका इतना ही इंट्रोडक्शन काफ़ी है। तो जैसा कि हमने कहा कि Kumaragupta के रूल के दौरान गुप्ता एम्पायर इंटैक्ट रहा, ज़्यादा बैटल्स इन्होंने नहीं लड़ी, ना ही इन सब चीज़ों पर खर्चा हुआ। इसीलिए Kumaragupta के रूल के दौरान गुप्ता एम्पायर में काफ़ी पीस और प्रॉस्पेरिटी थी। इनफैक्ट Kumaragupta के रूल के दौरान यानी 415 एडी से 455 एडी तक इन 40 सालों में Kumaragupta का जो मेन फोकस था वो टेरिटोरियल एक्सटेंट नहीं बल्कि आर्ट एंड कल्चर था और इसीलिए इनके रूल के दौरान गुप्ता एम्पायर ने आर्ट एंड कल्चर की नई ऊंचाइयों को छुआ था। इनके इंस्क्रिप्शंस पूरे गुप्ता एम्पायर में देखने को मिलते हैं। एग्जाम्पल के लिए आप Udayagiri inscriptions, Mathura inscriptions, Gadhada inscriptions, Karamdand stone inscriptions को कोट कर सकते हैं। हालांकि हमें इन इंस्क्रिप्शंस की डिटेल जानने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि इन इंस्क्रिप्शंस में हमें जनरली इस तरह की चीज़ें देखने को मिलती हैं कि Kumaragupta फर्स्ट ने बुद्धिस्ट को कौन सी केव्स दी, इनके रूल के दौरान इनके एडमिनिस्ट्रेशन में कितने ऐसे लोग थे जो कई जनरेशन से इनकी सेवा में थे, कौन से मंदिर इन्होंने बनवाए, किस किस को इन्होंने लैंड ग्रांट्स दी और किसको क्या दान में दिया। तो इन सब चीज़ों की डिटेल्स में हम लोग नहीं जाएंगे। चलिए अब बात करते हैं Kumaragupta के सबसे इंपॉर्टेंट कॉन्ट्रीब्यूशंस की। इन्होंने अपने रूल के दौरान तीन मेन चीज़ें की। पहला, Nalanda University की फाउंडेशन को रखा, जो कि एक ऐसी एजुकेशनल इंस्टीट्यूशन के रूप में उभरी जिसकी रेपुटेशन भारत में ही नहीं बल्कि बाकी देशों में भी फैली हुई थी। इसके अलावा इन्होंने बहुत सारे गोल्ड कॉइन्स इशू किए और साथ ही साथ सिल्वर कॉइन्स भी। और बाकी गुप्ता रूलर्स की ही तरह इन्होंने भी अश्वमेध यज्ञ परफॉर्म किया और एक कॉइन में इन्होंने अश्वमेध यज्ञ के हॉर्स का मोटिव भी बनवाया था। यहाँ पर जिस चीज़ को हमें और डिटेल में कवर करना चाहिए वो है Nalanda University. नालंदा का मतलब होता है गिवर ऑफ नॉलेज और ये एक बुद्धिस्ट मोनास्ट्री हुआ करती थी जो कि अल्टीमेटली एक महायान यूनिवर्सिटी बन गई, जिसमें कई सारे रिलीजियस और जनरल सब्जेक्ट्स पढ़ाए जाते थे। अगर बात करें रिलीजियस सब्जेक्ट्स की तो यहाँ पर सिर्फ महायान डॉक्ट्रिन नहीं बल्कि Hinayana doctrine, Samkhya philosophy, Vedas, yoga और बहुत सारे रिलीजियस सब्जेक्ट्स को भी यहाँ पर पढ़ाया जाता था। इसके अलावा जनरल सब्जेक्ट्स में यहाँ पर लॉजिक, ग्रामर, एस्ट्रोनॉमी, मेडिसिन और इसके अलावा भी बहुत सारे और जनरल सब्जेक्ट्स थे जो यहाँ पर पढ़ाए जाते थे। इस यूनिवर्सिटी में मीडियम ऑफ एजुकेशन संस्कृत हुआ करती थी और यहाँ पर लेक्चर से ज़्यादा डिस्कशंस पर जोर होता था। इस यूनिवर्सिटी में एडमिशन लेने के लिए स्टूडेंट्स को एक एंट्रेंस एग्ज़ाम देना होता था जिसे काफ़ी टफ एग्ज़ाम माना जाता था और सिर्फ 30% लोग ही इस एग्ज़ाम को क्लियर कर पाते थे। यहाँ पर भारत के हर एक कोने से स्टूडेंट्स आते थे और साथ ही साथ इंडिया के बाहर से भी, खासकर ईस्टर्न कंट्रीज से भी यहाँ पर स्टूडेंट्स पढ़ने के लिए आया करते थे। चाइनीज़ ट्रेवलर हैन थसांग ने अपने रिकॉर्ड्स में बताया है कि इस यूनिवर्सिटी में लगभग 3000 स्टूडेंट्स पढ़ते थे और ये एक रेजिडेंशियल एजुकेशन इंस्टीट्यूशन था जहाँ पर बोर्डिंग, लॉजिंग और एजुकेशन तीनों स्टूडेंट्स के लिए फ्री हुआ करती थी। बट ऑब्वियस सी बात है कि ये स्टूडेंट्स के लिए तो फ्री थी, लेकिन कोई ना कोई तो इनका खर्चा उठा रहा होगा। तो इसके बारे में ये बताया गया है कि 100 से 200 विलेजेस ऐसे थे जिनसे जनरेट होने वाला रेवेन्यू पूरी तरह से इस बुद्धिस्ट मोनेस्ट्री को मिलता था, जो कि अब Nalanda University बन चुकी थी। अब क्वेश्चन ये आता है कि ये 100 से 200 विलेजेस अपना रेवेन्यू क्यों दे रहे थे? तो इसका सीधा सा आंसर ये है कि उस समय के रूलर Kumaragupta ने Nalanda University को पैट्रनाइज किया हुआ था और उन्होंने ही ये तय किया था कि कौन से 100 से 200 विलेजेस होंगे जिनका रेवेन्यू वो खुद ना लेकर Nalanda University को डाइवर्ट कर देंगे। और ये प्रथा आगे भी कंटिन्यू रही क्योंकि Kumaragupta के जो सक्सेसर्स थे उन्होंने भी इस यूनिवर्सिटी को पैट्रनाइज किया और ये रेवेन्यू लगातार Nalanda University को मिलता रहा। इसके बाद हर्षा और बंगाल और बिहार के पालाज ने भी Nalanda University को पैट्रनाइज किया था और ये इंश्योर किया था कि Nalanda University को जितने भी फंड्स की ज़रूरत है वो उन्हें मिलते रहने चाहिए। अब बात करते हैं Nalanda University के प्रोफेसर्स की, जिन्हें पंडितास कहा जाता था। और इन प्रोफेसर्स में कुछ फेमस प्रोफेसर्स के नाम हैं धर्मपाल, शिलाभद्र, स्थिरमति और दीन गंगा। यहाँ पर ये जो धर्मपाल हैं ये बेसिकली कांचीपुरम को बिलोंग करते थे और इन्होंने Nalanda University को प्रोफेसर के रूप में ज्वाइन किया था, लेकिन बाद में ये Nalanda University के हेड बन गए थे। तो ये थी डिटेल्स Kumaragupta के रूल के बारे में। Modern history, ancient history, Indian polity और Indian Economy के लिए Bookstawa की प्लेलिस्ट को फॉलो कीजिए। Thank you so much for watching Bookstawa.